अब हमारे साथ विशेश बात्चित के लिए जुड़े हैं को फाउंडर ओगू लर्निंग अप के और को डिरेक्टर एलन रहुत तक इंस्टिटूट के मिस्टर अभिलाश सर सर जैसा कि आप जानते ही हैं कि लोगडाउन का महोल चल रहा है करोना महामारी जिस तरह पूरे विश्व में फैल रही है हर्याना में रहत तक में भी इसने अपने पैर पसार लिये हैं ऐसे में बच्चों की पढ़ाई पर खासा असर देखने को मिल रहा है तो आपने ऐसा अपने स्टुएंट्स के लिए क्या विवस्ता किया कि उनकी पढ़ाई पर जादा इसका असर देखने को ना मिले दिखे ओफलाइन सेंटर तो आलन रोतक का है ही इसमें हम सारी चीज़ें बच्चों के सबी नीट्स का ध्यान रखते हैं अकैडमिकली उन्हें हर चीज़ के लिए असस्ट किया ही करते हैं पर जैसा कि आपने मेंशन किया कि इस लॉकडाउन के पीरिड में अगर हम बात करें तो हमने वही सारी चीज़ें अकैडमिक परफॉर्मेंस से लेकर टीचर्स के रिकॉर्ड़ेट लेक्चर लाइव इंटरक्शन विड़ स्टुडेंट्स रांक इंप्रूव्मेंट प्रोग्राम वगेरा यह सारी चीज़ें हमने हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ओगू दे लर्निंग अप पे शुरू क करना था सी वुड लाइक टू से असवेल कि हमारे क्योंकि हमारे दर्शकों तक मैं चाहता हूं यह बात पहुंचे जिस तरीके से हम कहते हैं कि पानी हमारे सर्वाइवल के लिए हमारे जीवन के लिए बहुत जादा आवश्यक होता है लेकिन अगर वो पानी स्वच्छ ना था वो पैन इंडिया ऐफोर्डबल कॉएलिट एडुकेशन का विजिन था जिसमें हमने अपनी शुरुआत जो की है वो रोतक और हर्याना हम कह सकते हैं कि हर्याना के बच्चों के साथ हमने अपनी शुरुआत की है क्योंकि यहां के बच्चों में हमें पोटेंशल भी से हैं कुछ बच्चे जिने हम already जिनसे हमारा interaction हो चुका है या जो batches हमने all India rank हम सभी लोगों ने हमारी पूरी टीम ने काफी single digits rank भी प्रोड्यूस की है तो हमारे पास वो भी बच्चे हैं जो विजयवाडा हैदराबाद से जुड़े हुए हैं बट येस उनकी उन बच्चों काफी अच्छी हो चुकी ही है तो धीरे धीरे lockdown में actually क्या है कि अभी तक लोग भी online education के towards बहुत जादा positive नहीं है specially लोगों का आज भी मानना है कि भारत में क्योंकि गुरुकल की परंपरा काफी पहले से है ही तो हम लोग भी दिल से यह मानते हैं कि नहीं वो परंपरा आगे चलेगी भी पर जैसे lockdown का period है या जिस तरीके से हम trend को बदलते हुए देख रहे हैं बच्चों का screen time काफी जादा बढ़ रहा है आजकल के बच्चे mobile phone, tablets, computer, laptop इनके साथ बहुत जादा time spend करते हैं तो यहीं अगर इसी aspect को हम education के point of view से समझें तो उनहीं बच्चों को अगर हम online education या e-learning के बारे में अगर मैं बात करूं तो e-learning अगर provide कर रहे हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि बच्चों का diversion क काफी जादा उस तरफ जो जुकाव होगा वो बहुत जल्दी देखने को हमें मिल सकता है तो आप यह कह रहे हैं कि जो आपकी learning gap है वो कुछ face कर रही है positive या negative impacts जिसे की देखा जाता है कि लोग कहते भी यहीं है कि बच्चे जल्दी negative चीज़े जल्दी catch करते हैं बजाए positive पकड़ने के तो अगर देखा जाए तो education तो ही learning point of view से देखा जाए तो क्या आपको खासा face करने को मिल रहा है बच्चों को लेकर भी और parents को लेकर भी देखिए negatives की बात अगर मैं पहले करूँ ताकि फिर से मैं यह कहूँगा कि मैं चाहता हूँ कि negatives को लोग negatives की तरह ना ल screen time काफी जादा हो गया है पहले भी बच्चे gadgets के साथ time spend करते थे अब e-learning के बहाने वो और जादा time spend करने लगे हैं मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह सिर्फ बहाना है यह productive नहीं है यह है बिलकुल productive बच्चे पड़ भी रहे हैं बट overall उनका screen time काफी जादा बढ़ रहा है त तो इसमें अगर हमें as a teacher और as a parent और guardian जो भी available हैं बच्चों के साथ वो अगर इस चीज़ को make sure करें कि बच्चा जादा से जादा समय अगर सिर्फ learning में ही बिता रहा है उसके अलावा वो काफी कम अपने gadgets वगेरा use कर रहा है और इस time पर अपने परिवार के साथ time spend कर रहा ह या अपने life के बाकी के aspects को भी focus कर रहा है तो मेरे ख्याल से वो एक बहतर शुरुआत हो सकती है e-learning के trend की कहीं न कहीं हर चीज़ के pros and cons होते हैं तो ये कुछ हट तक एक negative वाला part है बट positivity की अगर मैं बात करूं तो हाँ जब से हमने अपनी शुरुआत की है बहुत तेजी से मैंने ये चीज महसूस किया है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो e-learning को positively accept भी कर रहे हैं तो definitely मुझे लगता है कि जैसे जैसे हम आगे चलेंगे और हमारी feel की तो कहावत है कि सारी चीज़ें result पे आधारित होती हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि जब हम हमारे e-learning program से बहुत समय पहले से था लेकिन अगर मैं proper formal execution के बारे में बात करूँ इसके तो 15 तरीक की बात है 15 March को ऐसा हुआ था कि हम लोग यहाँ पर lecture ले रहे थे और lockdown अचानक से हुआ और हमसे कहा गया कि हम instantly lecture बंद करने पड़ेंगे premises भी close करने पड़ेंगे लेकिन हम काफी सारे बच्चों को cater कर रहे थे जिनका NEET और JEE का exam होने वाला था तो हमने बिना एक दिन की देरी किये हुए 16 March को यह decision ले लिया था कि चलिए जो भी हमारा vision है हम उसे practically implement करना शुरू कर देते हैं तो यही बात है कि आप कह सकते हैं कि 16 March इसी साल से हमारी शुरुआत हुई और बहुत कम समय म हमने बहुत सारे lectures prepare किये बच्चों को काफी जादा cater किया और अब हम इस साल के JEE और NEET में भी काफी अच्छी results उन्ही lectures के basis पे expect भी कर सकता है Thank you sir